Hello everybody, this is Dayanand Prasad and I welcome you all in my YouTube channel. Today we discuss about the motion of follower. हम लोग आज motion of follower के बारे में पढ़ेंगे कि कैम के रोटेशन होने से follower का मूवमेंट किस प्रकार से होता है, इसके बारे में पढ़ेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में हम लोग कैम एंड follower का डेफिनेशन और इसके क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ चुके हैं। अगर आप प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो एक बार प्रीवियस वीडियो देख लें। ओके, तो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं मोशन ऑफ follower. follower का जो मूवमेंट होता है कैम के रोटेशन से, कैम के रोटेशन से, तो वो कितने टाइप का हो सकता है? फोर, चार टाइप का हो सकता है। ठीक है, चार टाइप का हो सकता है। Four, four type of motion is possible. Okay, तो सबसे पहला कि काम क्या होता है कैम का। कैम का काम क्या है कि रोटेशनल मोशन को कन्वर्ट करता है रिसिप्रोकेटिंग मोशन में और ऑसिलेटिंग मोशन में। ओके, ये क्या करता है कि रोटेशनल मोशन को कन्वर्ट करता है, रोटेटिंग, रोटेशनल मोशन को कन्वर्ट करता है रिसिप्रोकेटिंग मोशन और ऑसिलेटिंग मोशन में कैम। ठीक है, तो जो मोशन प्रोवाइड किया वो किसको प्रोवाइड किया? follower को। follower के पास अब कितने टाइप का मोशन पॉसिबल है, आज उसी के बारे में चर्चा हो रही है। तो पहला है यूनिफॉर्म वेलोसिटी, कि हम लोग का यूनिफॉर्म वेलोसिटी मिलेगा। ठीक है, जो follower होगा वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से लिफ्ट होगा और यूनिफॉर्म वेलोसिटी से रिटर्न होगा। ओके, तो ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी। दूसरा है सिंपल हार्मोनिक मोशन, कि वो एस एच एम बनेगा। ठीक है, सिंपल हार्मोनिक मोशन बनाएगा, है ना। थर्ड वन है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एंड रिटार्डेशन, और वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और यूनिफॉर्म रिटार्डेशन से अगर उसमें मूवमेंट हो, किसमें? follower में। Okay, and third one is cycloidal motion, third one is cycloidal motion, ये fourth one is cycloidal motion. तो ये चार प्रकार है जिसके द्वारा हम लोग follower का मूवमेंट को पता कर सकते हैं कि, कि कौन सा मूवमेंट पॉसिबल है। ठीक है, uniform velocity, simple harmonic motion, uniform acceleration and retardation और साइक्लोडल मोशन। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी से। यूनिफॉर्म वेलोसिटी के बारे में पढ़ते हैं और इसका हम लोग वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी और accelerationdiagram भी देखेंगे, ये किस प्रकार से डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी और accelerationdiagram ड्रॉ किया जाता है। ठीक है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी के लिए। तो सबसे पहले कि अगर हम लोग का follower यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करेगा तो जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो क्या होगा, उसका जो स्लोप होगा डिस्प्लेसमेंट का, अगर हम लोग डिस्प्लेसमेंट और डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के बीच में अगर हम लोग एक कर्व बनाएंगे, ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एंगल के हिसाब से यहाँ पे दिखाया हुआ है, एंगल के हिसाब से, और ये डिस्प्लेसमेंट है। तो अगर ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करेगा तो जो कर्व होगा वो कैसा होगा, बिल्कुल कांस्टेंट स्लोप होगा उसका। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है। जब Constant Velocity होगा तो स्लोप क्या होगा, यूनिफॉर्म होगा। तो जो स्लोप होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा और डिस्प्लेसमेंट बिल्कुल यूनिफॉर्मली ऊपर लिफ्ट करेगा। ओके, जब अगर हम लोग ध्यान देंगे कि अगर हम लोगों का एक कैम जब रोटेट होता है तो एक सर्टेन पीरियड में ही जा कर के follower का लिफ्ट होता है और उसके बाद में वहाँ पे कुछ आइडल पीरियड होता है जहाँ पे follower का मूवमेंट नहीं होता है। follower का मूवमेंट नहीं होता है जब कुछ आइडल पीरियड है। जैसे कि मान लीजिए कि अगर हम कैम का डायग्राम ड्रॉ करें, जैसे एक हमारे पास एक कैम है, ठीक है, कैम, तो कैम के बारे में तो सबको पता है कि वो फिक्स कहाँ पे होता है, तो वो अपना सेंटर में फिक्स कभी होता नहीं है, उस साइड में फिक्स होगा। और उसका जो शेप होता है वो इस प्रकार से शेप होता है कि वो मतलब एक सर्टेन मूवमेंट देगा। अगर यहाँ पे हम लोग का follower है, follower है तो जब तक ये ये मान लीजिए कि इधर मूव कर रहा है, तो ये जब तक ये वाला पॉइंट अगर हम लोग यहाँ ध्यान देंगे तो जब एक मिनट कि अगर ये वाला पॉइंट जो है, ठीक है, ये पॉइंट अगर यहाँ से मूव करना चालू हो जाए, ठीक है, और जहाँ से यहाँ पे ओवल शेप का फॉर्मेशन हुआ है, जब तक ये पॉइंट दोबारा से उठ करके यहाँ ना आए तब तक इसका लिफ्ट तो नहीं होगा, तब तक ये इसका मूवमेंट नहीं होगा। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे डुअल पीरियड। क्या बोलेंगे, डुअल पीरियड। जहाँ पे follower का मूवमेंट नहीं होता है, जिस पीरियड में follower का मूवमेंट नहीं होता है या जिस एंगल तक इस बी से लेके सी तक एक सर्टेन पीरियड में जा कर के ये क्या कर रहा है कि लिफ्ट सर्टेन पीरियड में इसका मूवमेंट नहीं होगा, यही है ना, सर्टेन पीरियड में इसका मूवमेंट नहीं होगा, ओके, तो उसको हम लोग बोलेंगे डुअल। यहाँ भी डुअल है, यहाँ भी डुअल है। डुअल का मतलब बस इतना ही है कि follower का मूवमेंट नहीं होगा, ठीक है, follower का मूवमेंट नहीं होगा। अब follower का मूवमेंट नहीं होने का यहाँ पे दो सेंस है, दो सेंस है, हम दोनों सेंस समझते हैं कि किस तरह से हम लोग का follower का मूवमेंट नहीं होगा, ठीक है, दोनों तरीका से हम लोग समझ लेते हैं कि follower का मूवमेंट किस प्रकार से नहीं हो रहा है। मान लीजिए कि यहाँ पे ये था, ठीक है, यहाँ से यहाँ पे एक पॉइंट है जितना दूर बाहर निकला हुआ है, उभरा हुआ है, तो इस पोर्शन में अगर मेरा follower आता है और follower इस ओर बढ़ेगा, फॉलो अगर ये कैम मेरा इस ओर मूवमेंट कर रहा है और follower तब इस ओर मूव इस ओर जाना चाहेगा रिलेटिवली, तो जब ये follower इस ओर जाएगा तो एक सर्टेन पीरियड यहाँ पे जब वो सेंटर पर होगा इस जगह में, तो उस टाइम पर भी कुछ डुअल पीरियड आएगा जहाँ पे उसका मूवमेंट स्टेटिक हो जाएगा, रुक जाएगा, तो उसी को भी हम लोग डुअल बोलेंगे और एक ये वाला पोर्शन को भी यहाँ वाला डुअल बोलेंगे। तो यही है कि दो बार आपको डुअल पीरियड मिलेगा ही, और जो स्लोप होगा वो स्लोप बिल्कुल यहाँ पे कांस्टेंट स्लोप मिलेगा, ठीक है, कांस्टेंट स्लोप। तो डिस्प्लेसमेंट और अगर हम लोग एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के बीच में कर्व बनाएंगे तो हम लोग को इस तरह से मिलेगा कांस्टेंट स्लोप डिस्प्लेसमेंट, ओके। फिर यहाँ से जाकर के बी से सी वन कांस्टेंट हो जाएगा हॉरिजेंटल लाइन, जिसको हम लोग डुअल पीरियड बोलेंगे। फिर वो रिटर्न बैक होगा, इसको हम लोग return stroke, this is called rise, this is dwell, this is return and फिर अगेन डुअल, फिर डी से ई डुअल होगा, जहाँ से वापस से उसको अपने रियल पोजीशन में आना पड़ेगा।
अगर हम लोग इसका डिस्प्लेसमेंट देखेंगे तो हम लोग को वेलोसिटी कहाँ पे मिला, follower का वेलोसिटी, तो ए तो ए से बी में follower का वेलोसिटी मिला और सी से डी में follower का वेलोसिटी मिला, क्योंकि यहीं पर तो मूवमेंट हो रहा है। मूवमेंट बी से सी में तो कोई मूवमेंट हो नहीं रहा तो वहाँ पे जीरो होगा, और डी से ई में भी कोई मूवमेंट नहीं हो रहा है तो वहाँ पर भी जीरो होगा। ठीक है, तो हम लोग के पास दो गो हो गया ऐसा जगह जहाँ पे डुअल पीरियड है, वहाँ पे मूवमेंट नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर भी मूवमेंट नहीं हो रहा है, यहाँ पर भी मूवमेंट नहीं हो रहा है, और यहाँ पर और यहाँ पर दोनों जगह मूवमेंट हो रहा है, बट यहाँ पे राइज कर रहा है इसीलिए अपवर्ड में वेलोसिटी होगा, और यहाँ चूंकि फॉल कर रहा है, रिटर्न हो रहा है वो, तो जा कर के यहाँ पे नीचे की ओर वेलोसिटी होगा। ओके, डायरेक्शन बस उल्टा होगा। इसके बाद अगर हम लोग इसका accelerationdiagram देखेंगे कि जब हम लोग का सडन मतलब स्टेटिक है, अभी मान लो follower मेरा रुका हुआ है और अचानक उसमें वेलोसिटी आ जाए, इसी के कारण सडन से अगर उसमें वेलोसिटी आ जाए और सडन वो पीक पकड़ ले, सडन वो पीक पकड़ ले रहा है, है ना, वेलोसिटी जो आ रहा है Constant Velocity में सडन वो पीक पकड़ ले रहा है, इसीलिए अगर हम लोग accelerationdiagram ड्रॉ करेंगे तो accelerationdiagram यहाँ पे इन्फिनाइट देगा, यहाँ पे क्या मिलेगा, इन्फिनाइट। और यहाँ पर जब सडन वो डिक्रीज हो रहा है तो यहाँ पे रिटर्न बैक में मतलब हम लोग को नेगेटिव रिटार्डेशन मिल रहा है, इन्फिनाइट। ठीक है, अगेन यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे ये इस साइड में आने के बाद यहाँ से इधर ये हो गया डुअल पीरियड, डुअल पीरियड के बाद फिर यहाँ पे नीचे आ रहा है तो यहाँ पर भी हम लोग को रिटार्डेशन मिलेगा, वो भी इन्फिनाइट, क्योंकि सडन डिक्रीज हो रहा है वेलोसिटी का। फिर यहाँ पर डुअल पीरियड हो गया, फिर यहाँ पे मतलब वेलोसिटी नीचे की ओर जाएगा क्योंकि वो रिटर्न स्टॉक है, ये रिटर्न स्टॉक है तो रिटर्न स्टॉक में नीचे की ओर जाएगा, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन जो होगा वो भी रिटार्ड इन्फिनाइट वाला होगा। फिर यहाँ पे आने के बाद फिर यहाँ पॉजिटिव में आपको इन्फिनाइट मिलेगा एक्सेलरेशन, और देन फिर यहाँ पे डुअल पीरियड। तो ये हो गया। अगर हम लोग चाहेंगे कि ये वाला इन्फिनाइट एक्सेलरेशन ना हो, तो एक्सेलरेशन इन्फिनाइट ना हो, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए करना होगा कि वेलोसिटी का ऐसा कुछ डायग्राम बनाओ कि ये जो वेलोसिटी पीक जो पकड़ रहा है ना, सडन तुरंत जो पीक पकड़ रहा है वो तुरंत पीक ना पकड़े, वो इंक्लाइंड हो, इस तरह से इंक्लाइंड हो। अगर वो इस तरह से इंक्लाइंड अगर जाता है, इंक्लाइंड अगर जाएगा, इंक्रीज होगा और तब जाकर के पीक पॉइंट पकड़ेगा, तो इस टाइम क्या होगा कि एक्सेलरेशन इन्फिनाइट नहीं होगा, एक सर्टेन एक्सेलरेशन प्रोवाइड कराएंगे हम लोग हर स्टॉक के बाद। हर स्टॉक के बाद जो एक्सेलरेशन और रिटार्डेशन हो रहा है वो क्या होगा, एक फिनाइट क्वांटिटी होगा, इन्फिनाइट नहीं होगा। अगर हम लोग यहाँ पे सडन वेलोसिटी का वेलोसिटी नहीं यूज़ करेंगे तो, है ना, सडन वेलोसिटी यूज़ नहीं किया जाएगा। सडन उसमें जो वेलोसिटी का इंक्रीज़ हो रहा है, जो भी Constant Velocity उसको मिल जा रहा है तुरंत से, वो वेलोसिटी ना मिले, ना मिले उसको ग्रेजुअली वेलोसिटी मिले, तो वो यहाँ पे इन्फिनाइट एक्सेलरेशन नहीं होगा, इन्फिनाइट एक्सेलरेशन नहीं होगा। तो इसको करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, ये वाला ग्रेजुअली यहाँ पे अटेन करें मैक्सिमम वेलोसिटी, ये करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, ये करने के लिए हमको क्या करना होगा कि इस जो displacement diagram है इसमें कुछ बदलाव लाना पड़ेगा। इसमें बदलाव लाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें बदलाव लाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, कि यहाँ पे जितना भी कॉर्नर है वो सारा कॉर्नर को शार्प कर जो है, शार्प मतलब नोकीला, जो भी नोकीला बना हुआ है जैसे बी वन और सी वन है ना, ए डी, ये सारा जो कॉर्नर है ये सारा क्या है, शार्प है, कॉर्नर एकदम शार्प है। तो यहाँ पे क्या करेंगे ना कि इसको थोड़ा कर्व बना देंगे। अगर हम लोग इसको कर्व कर देंगे तो यहाँ पर अपना वेलोसिटी भी कर्व होगा, वो ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा। तो ठीक है, आज हम लोग वही देखते हैं फिर कि किस तरह से। तो यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे जो जो कॉर्नर बन रहा था वो कॉर्नर को हटा दिया गया है और ग्रेजुअली उसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट कर्व ग्रेजुअली बना दिए हैं, यहाँ से पूरा ग्रेजुअल है। ठीक है, तो ये हो गया अपना डिस्प्लेसमेंट कर्व, displacement diagram. ठीक है, तो इस तरह से अगर हम लोग करेंगे तो इस टाइप, इस तरह अगर हम लोग करेंगे तो क्या होगा कि इसका वेलोसिटी जो होगा वो सडन इंक्रीज नहीं होगा। जो वेलोसिटी है वो सडन इंक्रीज नहीं होगा, वो ग्रेजुअली इंक्रीज होगा और तब जा कर के वो पिक पॉइंट पकड़ेगा और तब जा कर के फिर इस तरह से उसका velocitydiagram बन जाएगा। अगर इस तरह से उसका velocitydiagram अगर हम लोग बना देंगे, इस तरह से अगर velocitydiagram बना देंगे तब जा कर के accelerationdiagram किस तरह से बनेगा, एक सर्टेन लिमिट मतलब finite quantity of acceleration provide हो जाएगा हम लोगों को, तब जा कर के accelerationdiagram ये बनेगा। ठीक है, अगर हम लोग वेलोसिटी को इस तरह से चेंज कर पाएंगे तब, अगर हम लोग वेलोसिटी को इस तरह से चेंज करेंगे तब जा कर के हम लोग को एक्सेलरेशन में भी इस तरह से मिलेगा, उससे पहले इस तरह से नहीं मिल पाएगा। ओके, तो hope you understand the velocity, displacement और accelerationdiagram, और जो थियोरेटिकल और जो रियल है वो सब में भी आप डिफरेंस समझ गए होंगे। इसी चीज़ को जो जो मैं समझाया हूँ उसी चीज़ को यहाँ पे लैंग्वेज में लिखा हुआ है, आप इसको एक बार पढ़ सकते हैं कि since the follower moves with uniform velocity during its rise and return stroke, चूँकि राइज और रिटर्न स्ट्रोक दोनों में follower जो है वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जा रहा है, therefore the slope of the displacement curve must be constant. तो जो स्लोप होगा डिस्प्लेसमेंट कर्व का वो उसको कांस्टेंट होना ही पड़ेगा। ठीक है, इन अदर वर्ड जो ए बी वन और सी डी वन है वो स्ट्रेट लाइन होगा। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि पहला वाला कर्व में ये सब स्ट्रेट लाइन है, बिल्कुल यहाँ से ए बी वन और, और सी वन डी सब जाकर के स्ट्रेट लाइन है, है ना। तो उसी तरह से ये पहला पॉइंट हम लोग को यही बोल दिया कि सारा स्ट्रेट लाइन होगा। दूसरा बोला कि a little consideration will show that the follower remain at rest during part of cam rotation. Cam rotation का कुछ पार्ट में क्या होता है कि follower का follower का मूवमेंट जीरो हो जाता है और उसी पीरियड को हम लोग the period during which the follower remain at rest, एक ऐसा पीरियड जहाँ पे follower रेस्ट में होता है उसी को हम लोग डुअल पीरियड कहते हैं। ओके, थर्ड पॉइंट ये था कि we see that a acceleration और retardation of the follower at the beginning and at the end of the stroke is infinite. चूँकि हम लोग देखे हैं कि एक्सेलरेशन जो है वो स्टार्टिंग में और एंड में क्या है, हर स्टॉक के स्टार्टिंग और एंड में वो इन्फिनाइट एक्सेलरेशन दे रहा है। ये इसलिए दे रहा है, this is due to that the fact the follower is required to start from rest and has to gain a velocity with no time. और हम लोग को वो चूँकि रुका हुआ है, मान लो follower, अब follower रुका हुआ से अचानक से उसको अगर वेलोसिटी मिल जाए, अचानक से उसको वेलोसिटी मिल जाए, क्योंकि है ना अचानक से उसको वेलोसिटी दे रहे हैं हम लोग, सडन वेलोसिटी आ जा रहा है क्योंकि वहाँ Constant Velocity तुरंत मिलना है। This is only possible if the acceleration और retardation at the beginning and at the end of the each stroke is infinite. तो वो इसीलिए जाकर के एक्सेलरेशन इन्फिनाइट हो जा रहा है। This cause are however impractical, इसलिए ये इम्प्रैक्टिकल है, मतलब ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, हम लोग को ग्रेजुअली ही ले जाना होगा, ठीक है, नहीं तो कैम follower का ब्रेकडाउन होने का चांसेस है, तो उस तरह से होना पड़ेगा। तो in order to have the acceleration and retardation within the finite limit, उसको फिनाइट लिमिट में जाए, it is necessary to modify the condition which govern the motion of the follower. अगर हम लोग follower का मोशन को गवर्न करें और उसको क्या करें कि उसका अगर हम लोग displacement diagram को, displacement diagram को जितना भी शार्प एज था उसको राउंड ऑफ कर दें, शार्प एज को राउंड ऑफ करके कर्व बना दें, तब जा कर के ये पॉसिबल है। By doing so the velocity of the follower increases gradually. इस तरह करने से जो वेलोसिटी होगा वो ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा टू इट्स मैक्सिमम वैल्यू, और तब जा कर के उसको मैक्सिमम वैल्यू तक रीच करेगा। At the beginning of the each stroke and decreases gradually to zero at the end of each stroke. और इसी तरह से वेलोसिटी सड धीरे धीरे जाकर के ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा और जाकर के एक पॉइंट पर पिक हो जाएगा, मैक्सिमम वेलोसिटी रीच करेगा, फिर वो धीरे धीरे ग्रेजुअली डिक्रीज करेगा और एट ए टाइम जब हम लोग को जीरो मिलना है तब जाके वेलोसिटी जाके जीरो होगा। तो जाके इस तरह से हम लोग का कर्व बनेगा कैम एंड follower का। ओके, तो ये वाला डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका। इसमें हम लोग को तीनों डायग्राम बनाने के लिए क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जा सकता है, displacement diagram, velocitydiagram और ये accelerationdiagram. होप आपका, अ, समझ आया हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for listening as always, God bless you all, thank you.